हेलो बच्चों, welcome to JEE T POINT. JEE T POINT में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग HC Verma book से rotational motion के सारे क्वेश्चंस करेंगे। तो आ जाइए बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। और अब तक आपको बता देता हूं कि जितने भी कॉन्सेप्ट हैं वो सारे कॉन्सेप्ट हमने कर चुके हैं। तो आप लोग को मैंने बोला था पिछले क्लास में कि आप लोग भी अब तक के जितने कॉन्सेप्ट आपने जो सीखा है तो उससे जाकर आप HC Verma के क्वेश्चंस को ट्राई करिए और जिसमें दिक्कत आता है फिर आकर यहाँ पर वॉच करिए। तो आ जाइए वॉच करते हैं या देखते हैं। इसमें कह रहा है कि wheel is making, question number one है कि wheel is making revolution about its axis with uniform angular acceleration. Starting from rest it reaches the 100 revolution per second in 4 second. Find angular acceleration and find angle rotate during this this 4 second. ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमें जो आप आंसर अगर देना चाहते हैं एंगुलर एक्सेलरेशन का रिवॉल्यूशन पर सेकंड में या रिवॉल्यूशन पर सेकंड स्क्वायर में तो भी है, नहीं तो यहाँ पर एक तर, एक तरह से फ्रीक्वेंसी दे रखा है 100 रिवॉल्यूशन पर सेकंड। तो ओमेगा इक्वल टू क्या होता है, टू पाई एफ। तो यहां से हो जाएगा 200 पाई रैड पर सेकंड। ये तो पहले ये जान जाइए। अभी क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है हमसे कि चार सेकंड में 100 रिवॉल्यूशन पर सेकंड मतलब 200 पाई रैड पर सेकंड हो जा रहा है। तो उसमें आपको अल्फा का वैल्यू वैल्यू बताना है। तो omega equal to omega naught plus alpha t. तो इनिशियली ये जीरो है, अब कितना है 200 पाई रैड प्लस अल्फा का जानकारी चाहिए कितने सेकंड में हुआ है, फोर सेकंड। तो अल्फा इक्वल टू कितना हो जाएगा बच्चों, 200 pi by four rad per second square. तो जब यहां से इसको आप देखेंगे तो ये कितना हो जाएगा 50 pi rad per second square. तो अगर रेडियन में अगर चाहिए तो ऐसा हो जाएगा 50 pi rad per second square. तो सिंपली क्या किया कि जो हमें इनिशियली फ्रॉम रेस्ट से है तो ओमेगा नॉट जीरो होगा, फाइनल कितना था तो उसको रेडियन में लेकर आए। अगर आपको आंसर रिवॉल्यूशन में देना है तो यहीं पर आप टू पाई से डिवाइड कर दीजिए। ये जो यहाँ पर है टू पाई से अगर डिवाइड करेंगे तो 25 रिवॉल्यूशन पर सेकंड स्क्वायर। तो रिवॉल्यूशन से अगर रेडियन में जाना है तो टू पाई का मल्टीप्लाई कर दीजिए, अगर रेडियन से रिवॉल्यूशन में आना है तो टू पाई से डिवाइड कर दीजिए, सिंपल है। ठीक है, तो फर्स्ट पार्ट का ये आंसर है। उसके पास उसके बाद बोला है, पूछा है हमसे कि find angle rotating during this four second. तो एंगल रोटेटिंग मींस थीटा, मतलब जैसे कि वहां पर डिस्प्लेसमेंट होता था, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट चाहिए। तो इसके बी पार्ट में theta omega naught plus T one by two half alpha T square, तो ये पार्ट जीरो हो जाएगा, तो वन बाई टू अल्फा का वैल्यू अभी अभी निकाले हैं कितना था, आ, उसको तो रेडियन में ही बताइए, फोर्टी पाई फिफ्टी पाई और फोर सेकेंड में हो रहा है, ये है आपका फिफ्टी पाई और फोर सेकेंड। तो आप यहाँ से जब देखेंगे तो फोर फोर जा सिक्सटीन और टू से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा एट, तो यहाँ से आ जाएगा फोर हंड्रेड पाई रैड। अगर रैड में निकालना है तो इसमें करेंगे। अगर रिवॉल्यूशन पूछता तो टू पाई से डिवाइड कर लें, केवल वो पूछा है कि एंगुलर डिस्प्लेसमेंट या एंगल रोटेटेड, तो एंगल तो हम रिवॉल्यूशन में बताते नहीं है, इसी में रेडियन में बताना होगा, तो इसीलिए रेडियन में ये आपका आंसर आया। रिवॉल्यूशन में अगर बताना होता टू पाई से डिवाइड कर दीजिए, टू हंड्रेड रिवॉल्यूशन वो चला होगा। तो ये बात आपको समझ में आया होगा बच्चों, जिसको चाहो तो आप नोट डाउन कर सकते हैं। <clears throat> इसका ये पार्ट यहाँ से आप मान लीजिए और ये वाला ऐसा है, ऐसा, ठीक है। अब आ जाइए नेक्स्ट question में चलते हैं। कह रहा है कि wheel rotating with uniform angular acceleration cover a 15 revolution in the first 5 second after the start, find angular acceleration and angular velocity at the end of the 5 second. तो क्या बोल रहा है कि wheel rotating with uniform angular acceleration cover a 50 revolution in the first 5 second. तो 50 रिवॉल्यूशन का मतलब अभी अभी आपको बताया कि बेसिकली वो थीटा दे रखा है, तो यहाँ पर रिवॉल्यूशन के टर्म में दे रखा है, तो कितना हो जाएगा 50 into two pi equal to hundred pi rad, ऐसा in the first 5 second. तो फाइंड एंगुलर एक्सेलरेशन, तो बहुत सिंपल है, थीटा इक्वल टू हम क्या बोल सकते हैं, omega naught plus T half alpha T square. ये part going to be zero because from the rest से स्टार्ट हो रहा है आफ्टर स्टार्ट, तो यहाँ से जीरो प्लस और थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा hundred pi plus one by two alpha into T square. और ये सब काम कितने में हो रखा है बच्चों, फाइव सेकेंड में, इन फाइव सेकेंड, तो इंटू फाइव स्क्वायर, तो अल्फा का जो वैल्यू हो जाएगा two hundred pi upon twenty five, तो कितना हो जाएगा फोर पाई रेड per second square ऐसा। अगर रिवोल्यूशन में बताना है तो टू पाई से डिवाइड कर दीजिए तो two revolution per second square हो जाएगा। तो find angular acceleration and angular velocity of the five second. तो ठीक है, अब हमारे पास ये आ गया है, यहाँ पर इसका आंसर अगर रिवोल्यूशन में अगर चाहिए तो two revolution per second square. Omega equal to omega naught plus alpha t, तो इनिशियली जीरो है, अल्फा का वैल्यू कितना है अगर रेडियन में चाहिए तो फोर पाई अगर कर देते हैं और टाइम फाइव सेकेंड के बाद तो आ जाएगा ट्वेंटी पाई रेड पर सेकेंड। और अगर इसको रिवोल्यूशन में चाहिए टू पाई से डिवाइड कर सकते हैं तो आपका मिल जाएगा टेन रिवोल्यूशन पर सेकेंड। ठीक है बच्चों, तो ये भी आसान था। काइनेमेटिक्स वाला अभी पार्ट अभी चल रहा है, तो उसमें हमसे पूछा था फिफ्टी रिवोल्यूशन, तो इसका मतलब आपने फटाक से समझ लिया कि फिफ्टी रिवोल्यूशन का मतलब कि वो टू पाई से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एंगल आ जाएगा। Once we get the angle theta, मतलब टू पाई से मल्टीप्लाई करने के रेडियन में आ जाएगा। तो जो सेकंड इक्वेशन होता था, क्योंकि एक्सेलरेशन का लिए पूछ रहा है और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट आपको दे रखा है, तो आप सिंपल डिस्प्लेसमेंट और एक्सेलरेशन का जब रिलेशन होता था विद टाइम के साथ, तो सेकंड इक्वेशन याद करते थे। तो सिमिलरली वही है, जो S equal to T plus half A T square है, तो theta equal to omega naught T plus half alpha T square है। तो यहाँ से आपका ये दूसरा वाला बन जाएगा। बाकी का वैल्यू गिवन था हमने उसको, या तो हमें रेडियन पर सेकंड दोनों मैंने निकाला है हर जगह, अगर रेडियन में चाहिए तो रेडियन में, नहीं तो रिवोल्यूशन में चाहिए तो रिवोल्यूशन में। ठीक है, तो इसको नोट डाउन फटाफट कर लीजिए स्क्रीन पॉज करके। अब देखिए कह रहा है कि wheel starting from rest is uniformly accelerated at, uh, four rad per second square for ten second. Already इसमें गिवन दे ही दिया कि वो, uh, अल्फा का value four rad per second square से जा रहा है। It is allowed to rotate uniformly for the next ten second and finally brought rest in the next ten second. Find a total angle rotated by the wheel. तो इसमें तीन बातें हो रहा बच्चों। ये क्या हो रहा है कि रेस्ट से दस सेकंड तक एक्सेलरेट कर रहा है, फिर उसके बाद वो रुक जा रहा है, फिर डी एक्सेलरेट कर रहा है। मतलब मैं अगर कुछ ऐसा बनाऊं तो आपको ये दिखाई पड़ेगा कि पहले एक्सेलरेट किया, फिर रेस्ट में रहा, नॉट रेस्ट में मीन्स यूनिफॉर्मली मूव कर रहा है, और उसके बाद रिटार्ड करके रेस्ट में ऐसा आ जा रहा है। तो आप इसमें कह सकते हैं कि थीटा वन ट्रेवल कर रहा, थीटा टू ट्रेवल किया और थीटा थ्री ट्रेवल किया। तो अगर पहले वाले को देखें कि थीटा वन कितना ट्रेवल किया, क्योंकि वो रेस्ट से स्टार्ट होकर एक्सेलरेट कर रहा है, तो उसमें आप देखेंगे कि half omega naught T plus half alpha T square, तो जीरो हो जाएगा, वन बाई टू अल्फा का वैल्यू फोर इंटू टेन स्क्वायर, यहाँ से टू हो जाएगा और ये हो जाएगा टू रेड, टू हंड्रेड रेड ऐसा। अब उसका दूसरे पार्ट में क्या करे कि it is allowed to rotate uniformly for the next ten second, मतलब इसमें एक्सेलरेट नहीं कर रहा बच्चे, जो एंगुलर एक्सेलरेशन उसका दे रखा था ना फोर, उसमें यूनिफॉर्मली का मतलब मूव कर रहा है तो उसमें एक्सेलरेट नहीं कर रहा, तो उसका मतलब उसके बाद जीरो एक्सेलरेशन पे चल रहा है, जीरो एंगुलर एक्सेलरेशन पे चल रहा होगा। तो आफ्टर द दस सेकंड के बाद कुछ तो वेलोसिटी गेन किया होगा ना, यहाँ पर वो ओमेगा इसका रेस्ट पे है ना, यहाँ पर तो ओमेगा का वैल्यू कुछ ना कुछ होगा, तो ओमेगा का वैल्यू क्या होगा अगर इसको यहाँ पे कैलकुलेट कर लें, ओमेगा आफ्टर द टेन सेकंड के बाद zero plus four into ten, ये ऐसा ये दिखाई पड़ रहा होगा, हम्म, इक्वल टू फोर्टी रेड पर सेकंड, क्योंकि छोटा थोड़ा लिख दिया था इसलिए बोल रहा था। तो अब इसका वैल्यू अगर थीटा टू में निकालें तो थीटा टू में यहाँ पे क्या होगा, omega t plus half alpha t square, तो ये पार्ट पूरा जीरो है। क्यों जीरो है? क्योंकि वो उस क्वेश्चन में मेंशन कर रखा है कि it is allowed to rotate uniformly for the next ten second. तो उसमें अगर यूनिफॉर्म स्पीड से अगर जाता था, आपको जैसे पहले भी पहले भी पता है वेलोसिटी वाले काइनेमेटिक्स में, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से कोई जाता था तो उसका एक्सेलरेशन क्या होता था बच्चों, शून्य, zero. So that is why due to this reason alpha will be zero. अब देखिए ओमेगा का वैल्यू अगर हमारा कितना आया था फोर्टी रेड पर सेकंड, ये वाला, तो इसका वैल्यू यहाँ पर रख लेते हैं, और कितने देर तक चला है दस सेकंड तक, तो आपको इसको मिलेगा फोर हंड्रेड रेड ऐसा। तो थीटा वन और थीटा टू मतलब कि इतने से इतने पार्ट और इतने से इतने पार्ट के लिए निकाल लिए। अब उसके बाद कुछ डी एक्सेलरेट कर रहा है, तो जिस रेट से एक्सेलरेट किया है उसी रेट से डी एक्सेलरेट करेगा, ऐसा होना तय है, नहीं तो क्वेश्चन में उसको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका अगर हम थीटा थ्री वाला अगर निकालें तो उस समय तक देखिए यहां से ऐसे चला तो वो स्पीड अप हो रहा होगा, तो 40 रेड पर सेकंड से आया, 40 रेड तक चला, तो जब वो ब्रेक लगा रहा है तो उस समय उसका इनिशियल वेलोसिटी कैसा होगा, 40 रेड पर सेकंड, और फिर से वो बता रहा है कि 10 सेकंड में रुक जा रहा है। क्वेश्चन में ऐसा ही मेंशन है ना कि is finally brought to rest in the next 10 second. Then what will happen when, uh, when the, uh, brake deceleration is start, at that time angular velocity, uh, was 40 rad per second. तो यहां पर जब हम इक्वेशन लगाएंगे थीटा थ्री के लिए equal to omega naught t minus half alpha t square ऐसा, तो ओमेगा नॉट उस समय कितना होगा 40 और time 10 minus one by two four into four square, sorry ten square, क्योंकि 10 सेकंड के बाद हो रहा है। तो इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे यहाँ से ये 2 हो जाएगा और ये हो जाएगा 400 माइनस टू हंड्रेड, तो यहाँ पर 200 रेड आ जाएगा, ठीक है, उस वाले थीटा थ्री के लिए। तो टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट के लिए थीटा इक्वल टू इन सबों का सम ले लीजिए, इस, uh, four, two hundred, four hundred and two hundred, तो कितना हो जाएगा इस सिक्स एट हंड्रेड रेडियन। तो पूरे मोशन में throughout the motion four eight hundred radian मिलेगा। तो ऐसा ही question आप काइनेमेटिक्स वाले में भी देखे होंगे, मतलब काइनेमेटिक्स वाले में जो ओरिजिनल काइनेमेटिक्स है, ये सर, अ, रोटेशनल काइनेमेटिक्स है, मतलब ट्रांसलेशनल काइनेटिक्स में कि कोई स्पीड, कोई पार्टिकल है, अ, मूव कर रहा है दस सेकंड के लिए, अ, एक्सेलरेट कर रहा है, फिर कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहा है, फिर उसके बाद डी एक्सेलरेट कर रहा है। तो, तो सेम है घूमने वाले में भी या rotational motion में भी ऐसा ही कर रहा है। तो टोटल डिस्प्लेसमेंट का जो वैल्यू आएगा ये कुछ आपका एट हंड्रेड रेड पर रेड आएगा। इसको नोट डाउन कर सकते हैं या कोई कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए अच्छा है। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट question में चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट question क्या कर रहा है कि body rotate about fixed axis with angular acceleration of the one rad per second per second. तो इसका कहने का मतलब ये है कि वन रेड पर सेकंड पर सेकंड, तो ये तो समझ ही गए होंगे कि अल्फा की बात कर रहा है, वन रेड पर सेकंड स्क्वायर, ये अल्फा है आपका। ठीक है, through the what angle does it rotate during the time in which the angular velocity increases from five rad to fifteen rad. तो at what angle does the rotate in the time in the, uh, through what angle, uh, through, तो ठीक है, तो यानी, uh, इस समय में मतलब कि फाइव rad per second to fifteen rad, मतलब कि कहीं स्पीड होगा उसका रोटेट होने का, ओमेगा वन इस फाइव रेड पर सेकेंड है, थोड़ी देर के बाद omega two is fifteen rad per second ऐसा हो जा रहा है। तो ओमेगा वन से ओमेगा टू जब ऐसा हो रहा है तो उसमें इतने टाइम में पूछ रहा है कि कितना वो घुमा होगा। तो अगर वेलोसिटी के लिए है, एक्सेलरेशन हमारे पास है और डिस्प्लेसमेंट पूछ रहा है, तो सब में एंगुलर लगा लीजिए, एंगुलर वेलोसिटी है, आपको एंगुलर एक्सेलरेशन है, तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पूछा जा रहा है। तो हम थर्ड इक्वेशन लगाकर ला सकते हैं क्या, omega square equal to omega naught square is two alpha theta. तो यहाँ से फिफ्टीन का स्क्वायर इस फाइव का स्क्वायर प्लस टू अल्फा का वन और यहाँ पर थीटा तो हमें चाहिए ही चाहिए। तो fifteen square minus five square कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड। यहाँ से इसको भेजेंगे तो fifteen square is two twenty five, five square is twenty five, two hundred आएगा और यहाँ से टू थीटा। तो जब आप थीटा का वैल्यू आप देखेंगे यहाँ से इक्वल टू इस टू हंड्रेड, तो थीटा इक्वल टू हंड्रेड रेड ऐसा आ जाएगा।
हम्म, ठीक है, तो इसका जो डिस्प्लेसमेंट होगा इतने देर में वो कितना डिस्प्लेसमेंट चलेगा, तो इतना डिस्प्लेसमेंट चलेगा। तो इसको चाहे तो आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। तो सिंपल था, उसमें एक्सेलरेशन दे रखा था, वो रेडियन पर सेकंड पर सेकंड जानबूझकर बोला है कि आप उसको, अ, अ, रीड करिए। ठीक है, अब उसके बाद नेक्स्ट देखिए question करा कि find angular velocity of the body rotating with acceleration of two revolution per second as it complete in the fifth revolution, uh, after the start. Find angular velocity of the body rotating with acceleration, मतलब जब फिफ्थ रोटेशन जब खत्म हो रहा है तब उसमें हमें बताना है कि कितना उसका एंगुलर वेलोसिटी होगा। So body rotating with this as it's complete, ठीक है, फ्रॉम ए स्टार्ट। तो स्टार्ट जो वर्ड इसमें मेंशन है तो उसी से पता चल रहा है कि ओमेगा नॉट का वैल्यू शून्य होगा, और फिफ्थ रिवोल्यूशन का मतलब यानी कि फाइव रिवोल्यूशन कर रहा है तो एंगल उसमें से जो थीटा है वो कितना हुआ होगा, फाइव इंटू टू पाई, तो, तो टेन पाई रेड आ गया होगा रेडियन ऐसा। तो हमसे ओमेगा की वैल्यू पूछा जा रहा है और एक्सेलरेशन अल्फा इसका जो दे रखा है इसमें है two revolution per second square, तो टू रिवोल्यूशन को टू पाई से मल्टीप्लाई कर दें तो कितना हो जाएगा, फोर पाई रेड पर सेकेंड स्क्वायर ऐसा। तो थीटा है, अल्फा है और ओमेगा की वैल्यू चाहिए, तो बहुत अच्छा है। तो मतलब थर्ड इक्वेशन को लेकर आइए, वहां से आपको दे देगा omega square equal to omega naught का square plus two alpha theta, तो जीरो हो जाएगा, टू अल्फा का वैल्यू फोर पाई है और इसका रिवोल्यूशन है टेन पाई ऐसा, तो कितना हो जाएगा ये फोर टू जा एट्टी, तो ओमेगा स्क्वायर। तो यहाँ से <clears throat> ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा ये, आ, फोर टू जा एट, एट्टी पाई स्क्वायर, तो ओमेगा इक्वल टू कितना हो जाएगा under root eighty pi rad per second, क्योंकि पाई स्क्वायर का वैल्यू पाई आ जाएगा और एट्टी का जो वैल्यू है रूट एट्टी का, उसका वैल्यू कितना हो जाएगा four root five rad per second. अगर इसको रिवोल्यूशन में अगर देना है तो टू पाई से डिवाइड कर लीजिए, तो टू बाई मतलब इसमें से अगर टू पाई डिवाइड करोगे तो पाई पाई और यहाँ से टू हो जाएगा ना, टू रूट फाइव, तो इसका रिवोल्यूशन पर सेकेंड आ गया। तो अगर रिवोल्यूशन में देना है तो ऐसा, नहीं तो रेडियन में देना है तो उस तरह का। तो स्टैंडर्ड यूनिट तो ऐसे रेडियन ही होता है बच्चों। <coughs> रिवोल्यूशन में अगर question में है तो उसके लिए भी साथ साथ आपको बताते जा रहे हैं, जा रहा हूं, तो इसको चाहे तो आप फटाक से कर लीजिए।
ठीक है, ये तो आसान होगा, तो इसको पॉज करके आप चाहें तो इसमें कर सकते हैं। ठीक है, आ जाइए नेक्स्ट question में चलते हैं। कह रहा है कि disc of radius 10 centimetre rotating about its axis, angular speed is 20 rad per second, find a linear speed of a point on the rim. तो पहले तो आपको एक रिम ऐसा बना के दिखा देते हैं। हम्म, ये रिम थोड़ा या चलिए एक इसी के आसपास बना लेंगे, इस तरह का है, और यहाँ से वो रोटेट कर रहा होगा ऐसा, तो अपने एक्सिस के अबाउट। तो उसमें कह रहा है कि कोई पॉइंट ऑब्जेक्ट है तो उसका रेट स्पीड है ट्वेंटी रेड पर सेकेंड और टेन सेंटीमीटर का इसका रेडियस है ऐसा। तो हमसे पूछा गया कि फाइंड अ लीनियर स्पीड। तो लीनियर स्पीड के लिए आप क्या जानते हैं बच्चे, v equal to omega R. और ये कहाँ से आता था याद है? नहीं याद है तो फिर से आपको बता देता हूँ, जो लोग रिवीजन टाइप का देखना चाह रहे हैं। तो इसका L है इतना और ओमेगा मतलब जैसे क्या होता है कि R के equal to R into theta. तो इसको याद रखिएगा, इसको जैसे ही याद, मतलब आप याद रख, मतलब ये बेसिक का है, अगर नहीं भी याद है तो S equal to two pi R होता है क्या पूरे में, तो उसमें आर तो आर ही रहता है, अगर एक रिवॉल्यूशन करते हैं तो थीटा के जगह पे टू पाई हो जाता है, ये अभी अभी देखा है। तो उस समय आर्क ना होकर कंप्लीट सरकमफरेंस हो जाता है। इस समय सर्टेन डिस्टेंस इतना घुमा होगा तो कुछ थीटा ये मेजर कर लीजिए, और ए आर है तो L equal to R theta. तो इसको अगर D L by D T कर रहे हैं डेल्टा टी टाइम में, ये मतलब डी एल अगर घुमा होगा तो उसी समय में R into D theta by D T घुमा होगा ऐसा। तो एल के जो D L by D T इस वेलोसिटी हो जाएगा और आर तो कांस्टेंट है, D theta by D T आपका ओमेगा आ जाएगा। तो ये रिलेशन आपको यहाँ से मिल जाता है। तो हमसे अब जो पूछा है तो फटाफट अब देखिए आसानी से मिल जाएगा। ओमेगा का वैल्यू कितना है, टेन रेड पर सेकेंड, और रिम पर उसका कोई अगर वेलोसिटी मतलब पार्टिकल है तो उस समय उसका वेलोसिटी क्या होगा या रिम का वेलोसिटी उस कितना होगा। तो उसका रेडियस कितना गिवन है, जीरो पॉइंट वन, तो कितना आ गया वन रेड पर सेकेंड ऐसा। अगर middle point of the radius, अगर मिडिल पॉइंट में चाहिए अच्छा स्पीड उसका 20 रेड पर सेकंड है, ठीक है, तो 20 रेड हो जाएगा, तो यहाँ से 2 रेड पर सेकंड आ जाएगा। यहाँ पर है 20 रेड पर सेकंड ऐसा। तो ये तो we one velocity कह लीजिए। दूसरा कि आपको मिडिल ऑफ द सेंटर कहीं यहाँ पर चाहिए, तो उस समय उसका कितना होगा, जीरो पॉइंट मतलब 5 सेंटीमीटर होगा। तो अच्छा हाँ, इसमें क्या होता है कि जब घूमता है तो हर पॉइंट कोई भी पॉइंट पर होगा, सबका ओमेगा सेम होगा, ऐसा समझते हैं क्यों? मान लीजिए कि यहाँ पर कुछ ऐसा इस तरह का, अ, ब्लेड टाइप का हो या कुछ भी ऐसा हो, तो जब उनका रिवॉल्यूशन पूछा है, मतलब कि एक टाइम पीरियड कितने देर में आएंगे, मान लीजिए कि इस रेडियस पे बहुत सारे लोग बैठे हैं और एक ही बार में जब वो आकर फिर वापस आएगा तो कितने देर के बाद आएगा, सेम टाइम में आएगा, यही कॉन्सेप्ट है। तो सेम टाइम में आएगा तो इसीलिए इसका, अ, T equal to two pi by omega, तो यानी इसका मतलब ओमेगा भी सेम होगा बच्चों। So that is why due to that reason कि ओमेगा विल बी सेम, तो इसीलिए वो यहाँ का निकाले यहाँ का निकाले, बस रेडियस अलग अलग होगा। तो उसके चलते क्या होगा कि लीनियर वेलोसिटी हर पॉइंट पर जहां पर एक पॉइंट होंगे उनका लीनियर वेलोसिटी अलग अलग होगा, क्योंकि ओमेगा सबका सेम है। और यहाँ पर आप देख ही रहे होंगे ओमेगा सब कांस्टेंट है, तो डिफरेंट रेडियस पे डिफरेंट वेलोसिटी लीनियर वेलोसिटी मिलेगा। तो v का वैल्यू हमारा 20 है और यहाँ से 0.05, 5 सेंटीमीटर का मतलब, तो यहाँ से देखेंगे कि 1 रेड पर सेकेंड ऐसा आएगा। तो ए और बी पार्ट का तो ये आंसर हुआ आपका, ठीक है। करें कि disc rotated about the axis with a constant angular acceleration 4 rad per second square, find a radial and tangential acceleration particle at a distance 1 centimeter from the axis at the end of the first second after the disc start and rotating. तो कह रहा है कि find a radial and tangential acceleration. तो आपको ये जानकारी होगा कि जब भी कोई वेलोसिटी मतलब v से रहता है और सर्कुलर मोशन में रहता है <coughs> तो रेडियल एक्सेलरेशन का वैल्यू क्या होता है बच्चों, वी स्क्वायर बाई आर। ये तो बचपन के दिनों में आपने पढ़ रखा था। कैपिटल आर लिखना है तो ऐसा लिख लीजिए, ये होता था। और उसमें आप अभी क्या करते हैं कि वी स्क्वायर में एक आर इंटू आर ऐसा कर लेते हैं, तो v by R into R. तो v by are का मतलब क्या होता था, अभी ओमेगा देखा था, v equal to omega R, तो इसका मतलब हो जाता था ओमेगा स्क्वायर आर ऐसा, ठीक। तो रेडियल एक्सेलरेशन आपका ओमेगा स्क्वायर इंटू आर हो जाएगा। तो कि find radial and tangential acceleration of the particle at a distance 1 centimetre from the axis and end of the first second. तो देखिए उसमें क्या दे रखा है कि end of the first second, तो ओमेगा का वैल्यू नहीं दिया है, तो हम ओमेगा का वैल्यू लेकर आ सकते हैं क्या, end of one of the second, first equation लगाकर omega equal to omega naught plus alpha t. तो omega naught from the start अगर हो रहा होगा, रेस्ट से अगर जा रहा है, कहीं ना कहीं मेंशन होगा फाइंड रेडियल एक्सेलरेशन, First second after the disc. तो फर्स्ट सेकंड मतलब टी इक्वल टू जीरो पर रेस्ट पे मान रहे और अल्फा का वैल्यू फोर है इंटू वन, तो यहाँ से ओमेगा का वैल्यू कितना हो जाएगा, फोर रेड पर सेकेंड। तो यहाँ से हमें रेडियल एक्सेलरेशन मिल जाएगा, radial acceleration is equal to omega square into R. तो four square into radius is zero point zero one, यही होगा वन सेंटीमीटर। तो यहाँ से आप देखेंगे कि zero point one six rad per second square ऐसा मिलेगा। ये तो आपका रेडियल आ गया। अब उसके बाद टेंजेंशियल, टेंजेंशियल तो बहुत ही आसान है, जैसे अभी पिछले वाले question में आपने देखा था ना, v equal to omega r. यहाँ से अगर इसको अगर डिफ्रेंशिएट कर दें एक बार तो, तो क्या मिलेगा, dv by d t equal to d omega by d t, और रेडियस तो सेम होगा, तो dv, तो ये एक्सेलरेशन उस समय dv by D T का मतलब टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, ठीक है, और v स्क्वायर बाई are मतलब इसके dv by dt का मतलब कि change in magnitude of the velocity, उसके चलते अगर एक्सेलरेशन होता है तो टेंजेंशियल होता है, और डायरेक्शन चेंज होने के चलते जो होता है वो रेडियल या centripetal v square by r जो दूसरा आपने देखा है। तो ये सब बातें आपको, अ, जो सर्कुलर मोशन है उसमें आपको काफी डिटेल में समझाया हूं। तो tangential acceleration equal to alpha into R. और अभी हमने काफी इधर, अ, जब कर रहे थे question पिछले तो टॉर्क वगैरह लेने के लिए तो फ्रिक्वेंटली यूज किया, लेकिन एक बार आपको चलिए सोचा कि बता दूं कि tangential acceleration equal to simply alpha into R. तो अल्फा का वैल्यू फोर है और रेडियस आपका वन सेंटीमीटर, तो जीरो पॉइंट जीरो वन, तो यहाँ से कितना आ जाएगा zero point zero four rad, not rad, यहाँ तो मीटर पर सेकेंड चलेगा ना, यहाँ पे क्या लिख दिया, रेड लिख दिया है क्या, नहीं नहीं नहीं, ये गड़बड़ी होगा बच्चों, क्योंकि रेडियल एक्सेलरेशन है तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है तो ये सब, अ, ट्रांसलेशनल वाले हैं, तो यहाँ पर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो ये आपका आएगा यहाँ से मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो यहाँ पर भी आप क्या बोल सकते हैं कि मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो ये आपको समझ में आया। तो वहां पर क्या था कि रेडियल एक्सेलरेशन तो पूछा था, लेकिन वहां पर ओमेगा का वैल्यू नहीं दिया था डायरेक्टली और लीनियर वेलोसिटी का वैल्यू नहीं दिया था, तो हम यहाँ से उसको लेकर आए, उसके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन गिवन था फोर रेड इस तरह का, तो वहां से लाया गया। ठीक है, तो इसको चाहे तो आप लिख सकते हैं, अपना पॉज कर लीजिए स्क्रीन और फिर उसके बाद उसको नोट डाउन कर सकते हैं।
हम्म, ठीक है। अब देखिए, a block hangs from the string wrapped, uh, wrapped on disc of radius 20 centimeter, free to rotate about its axis which is fixed in a horizontal position. ठीक है, मतलब इस तरह का कुछ होगा, ऐसा होगा, हॉरिजॉन्टली ऐसे रखा होगा और यहाँ पर उसका कुछ सेंटर है, इसी के अबाउट रोटेट कर रहा होगा। और इसमें क्या होगा कि कुछ ऐसा रैप किया हुआ है और जब वो ऐसा इसको अगर खींच रहा होगा कोई तो इसके पॉइंट के अबाउट ऐसा ये घूम रहा होगा ऐसा। ठीक है, अगर प्लेन में आप देखेंगे तो ऐसा दिखाई पड़ रहा होगा दूर से। So if the angular speed of the disc is 10 rad per second at the some instant, uh, with what speed is the block is going down at the instant? अच्छा, कहीं ऐसे तो नहीं है, फिर इस तरह से होगा तभी तो गोइंग डाउन हो, हो रहा होगा। तो ठीक है, इधर ही डाउन कर देते हैं, मतलब कि, अ, फिगर में मैंने हॉरिजॉन्टली उसको रखा था, तो हॉरिजॉन्टली मतलब इस तरह से रखा होगा, जैसे मतलब आप लोग, अ, क्या कहते हैं पतंग वगैरह जैसे उड़ाते होंगे ना, तो उसमें आप देखते हैं जो इसमें, अ, धागा जो इस, अ, रैप किया रहता है, वैसा ही कुछ मान लीजिए इस तरह का ऐसे होगा और वो घूम रहा होगा ऐसा गोल गोल और नीचे की तरफ आ रहा होगा। तो सर्टेन इंस्टेंट पे, मतलब ये इमेजिन आप ऐसे कर सकते हैं इस तरह से लेकर, तो नीचे की तरफ आ रहा होगा, तो उस समय हमें बताना है कि बताइए उसका वेलोसिटी कितना है। तो ये तो बहुत ही आसान है, केवल आपको विजुलाइज करना था। ओमेगा टेन रेड और इसका रेडियस का वैल्यू 0.2, तो यहाँ से आप देखेंगे कि 2 मीटर पर सेकेंड ऐसा निकल कर आ जाएगा। ठीक है बच्चों, <coughs> जिसको आप फटाक से चाहते हैं तो लिख लीजिए, या बहुत लोग का तो आ भी गया होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कह रहा है कि the 3 points the each of the mass 200 gram kept on the corner of the equilateral triangle of the side 10 centimetre, find the moment of inertia, not नहीं ये गलत है, moment of inertia of the system about an axis joining the two of the particle. तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है आपका, ऐसा ये दिख भी रहा होगा। तो इसमें मान लीजिए कि सब पर एम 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 मास है और उसमें क्या पूछा है, joining the 2 points of the, तो मान लेते हैं कि इसी पॉइंट को ज्वाइन कर लेते हैं, कोई सा भी कर लीजिए, कोई से फर्क नहीं पड़ता है। और ऐसे रोटेट हो रहा होगा कुछ, तो हमसे पूछा है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताइए। तो मान लीजिए कि इसका लेंथ या एज कुछ ए ए ए साइड है ऐसा, तो पॉइंट मास के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए आप क्या जानते थे, summation of एम डी स्क्वायर ऐसा आई के लिए। तो दोनों उसी पे सिचुएटेड हैं, इसी एक्सिस पर जहां पर वो हैं, इसका जब मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखेंगे तो इन दोनों के लिए तो m into zero square plus m into zero square plus m into, अब यहाँ से ये वाला लेंथ हो जाएगा, इन दोनों का तो सेम उसी पर है। तो यहाँ से जब आप देखेंगे तो ए है और ये सिक्सटी डिग्री है, तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा, ए साइन सिक्सटी ऐसा है ना। तो ए साइन सिक्सटी, तो ए साइन सिक्सटी का स्क्वायर लिख लेते हैं, तो I am तो एम रहा, A square sine square sixty, तो M A square sine sixty का वैल्यू कितना होता है बच्चों, रूट थ्री बाई टू, तो उसका स्क्वायर करेंगे तो थ्री बाई फोर, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा, three by four M A square. अब इसमें आपको ए का वैल्यू पुट करना है और एम का वैल्यू पुट करना है, तो आप उसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कैलकुलेशन कर लेता हूँ, आई इक्वल टू मास है उसका 200 ग्राम, तो पॉइंट टू के जी हो जाएगा, और रेडियस डिस्टेंस कितना है point one into three by four, तो पॉइंट वन का स्क्वायर इज जीरो पॉइंट जीरो वन और थ्री बाई फोर। तो उसमें आप एक काम कर सकते हैं कि जीरोस को हटा लेते हैं, टू थ्री इंटू सिक्स हो जाएगा, six by four into ten raise to the power minus three K G metre square. तो यहाँ से आप देखेंगे कि one point five into ten raise to the power minus three K G metre square, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। तो समझ में आया कि अगर कोई पॉइंट मास वहां पर है और उसी के एक्सिस पर अगर घूम रहा तो वहां से कोई डिस्टेंस नहीं होगा, तो इसलिए जीरो होगा। तो किसी एक्सिस मतलब कि वो किसी साइड के अबाउट करेंगे तो दो मास तो उसी पे पकड़ा जाएगा, मतलब पकड़ा जाएगा मतलब कि वो दो, अ, पॉइंट मास होंगे उसी एक्सिस ऑफ रोटेशन पर होंगे। तो जब उसी एक्सिस ऑफ रोटेशन पर होंगे तो क्या होगा कि वहां से डिस्टेंस आपका शून्य है, जीरो है। तो in that case you can say that कि moment of inertia of due to this object will be शून्य, zero, m into zero square, m into zero square. Concept आपका ले देकर वही है कि एम इंटू डी स्क्वायर। तीन चार दस बीस पार्टिकल हो तो उसको आप समेशन करते जाइए जिस एक्सिस, अ, जिस एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट उसको चाहिए, तो वहां से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ रहा था उसको हमने करते गए और यहाँ से अभी निकल कर ये आ गया। ठीक है, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए, इसका बी पार्ट अभी करते हैं। ठीक है, अब आ जाइए इसके बी पार्ट में कि बी पार्ट में वो बोला है कि किसी एक पॉइंट के अबाउट, मतलब कुछ ऐसा ऐसा है इक्विलेटरल ट्रायंगल और आपको ऐसा कहीं कुछ फिगर में आप देखेंगे कुछ इसके अबाउट वो घूम रहा है ऐसा। तो इस बार क्या होगा कि एम एम और ये ले लेते हैं और ये ले लेते हैं, तो इस एक्सिस से परपेंडिकुलर डिस्टेंस इसका कितना होगा, जहां से ये वाला घूम रहा होगा एम ऐसा, तो कुछ अब देखेंगे कि ये ऐसा मिलेगा, है ना, जो होगा ये दोनों एक जैसे होंगे। तो इसके लिए तो m इंटू जीरो मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया फिर से अगर लिखने चले हम, I equal m into zero पहले वाले के लिए, दूसरे वाले के लिए तो ए पॉइंट पे है ही है m इंटू ए स्क्वायर, तीसरे वाले के लिए m into that much of distance, ये वाला यानी ये वाला, तो ये सिक्सटी डिग्री है, तो ये वाला कितना हो जाएगा ए कॉस सिक्सटी। सिंपल अपनी ट्रिग्नोमेट्री लगाइए, वहां से मिल जाएगा। तो ए कॉस सिक्सटी का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, zero plus zero plus M A square cos square sixty, तो कॉस सिक्सटी का वैल्यू हाफ होता है, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो फोर हो जाएगा। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका जो आएगा M A square by four, और इसका मास रखना है तो zero point two M A square by four, और उसका डिस्टेंस है पॉइंट वन, तो मतलब सॉरी यस मतलब कि डिस्टेंस नहीं, मतलब उसका एज है लेंथ जीरो पॉइंट वन, तो जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर अपॉन फोर। तो यहाँ से जब आप देखेंगे two into ten raise power minus three by four, तो, तो two by four is point five, तो five into ten raise to the power minus four K G metre square. तो ये आपका बी पार्ट का आंसर हो जाएगा। तो इसको चाहें तो आप नोट डाउन कर सकते हैं। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट question पे चलते हैं। कह रहा है कि particle of mass one gram, two gram, dot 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 hundred gram are kept in the mark one centimetre, two centimetre, three centimetre, dot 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 hundred respectively meter scale. Find the moment of inertia of the system of the particle about the perpendicular bisector of the meter scale. तो इसमें जो question में बोला है कि find the moment of inertia of the system of the particle about perpendicular bisector, तो मतलब अगर हंड्रेड सेंटीमीटर का है आ, मीटर स्केल, हंड्रेड सेंट मतलब एक मीटर का होगा तो आपका उसमें हंड्रेड सेंटीमीटर मतलब पूरा होगा, तो उसका मिड पॉइंट क्या होगा, फिफ्टी सेंटीमीटर ही होगा। तो अगर आप इस मीटर स्केल को ऐसा अगर देखेंगे और <coughs> तो 50 सेंटीमीटर के मार्क पर ऐसा होगा और इसी के अबाउट ऐसा घूमना है। तो इसमें क्या करेंगे कि मान लीजिए कि एक आगे और एक पीछे का एक देखते हैं, जैसे कि यहाँ पर 51 होगा मार्क और यहाँ पर आपका 49 होगा, यहाँ पर 48 होगा और यहाँ पर 52 होगा, डॉट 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 ऐसे चलते जाएगा और लास्ट में यहाँ पर 100 होगा और 1 सेंटीमीटर पे, जीरो पे नहीं है बच्चों, यहाँ पर लास्ट में ये डॉट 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 तीन डॉट का मतलब वही होता है कि 1 ग्राम यहाँ पर होगा, बाकी ग्राम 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 ऐसा है। तो अगर एक पेयर को पकड़े हम यहाँ से, एक पेयर को देखें तो वहां से तो वन वन सेंटीमीटर का है, तो यहाँ से डिस्टेंस कितना हो जाएगा 1 सेंटीमीटर और यहाँ से भी 1 सेंटीमीटर। तो पॉइंट मास की तरह बिहेव कर रहे होंगे। तो एक को अगर पहले देखते हैं इस I one को, तो यहाँ से कितना हो जाएगा 49 ग्राम इंटू एक ग्राम में है बच्चों और 1 सेंटीमीटर का स्क्वायर। दूसरे वाले को अगर देखें तो इस साइड में हुआ तो दूसरे साइड में कितना हो जाएगा 51 ग्राम इंटू 1 सेंटीमीटर स्क्वायर ऐसा। तो 49 प्लस, ये तो दोनों 1 1 तो सेम है, तो 49 प्लस 51 कितना हो जाएंगे 100 ग्राम इंटू 1 सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो इसको जानबूझकर मैं अभी 1 स्क्वायर लिख रहा हूं और सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो पूरा जब आप करेंगे तो 1 स्क्वायर ही लिखे रहिएगा। 100 ग्राम का मतलब 0.1 केजी और सेंटीमीटर स्क्वायर का मतलब ten raise to the power minus four, तो पॉइंट वन और ten raise to power minus four. तो इसको जब आप करेंगे तो 1 square into ten raise to the power minus five K G metre square. अगर एम के सिस्टम में अगर आप इसको कवर करेंगे तो ऐसा ही मिलेगा। सेंटीमीटर स्क्वायर मतलब सेंटीमीटर कितना ten raise power minus two, तो स्क्वायर करेंगे तो ten raise power minus four और हंड्रेड ग्राम मीन्स, अगर नहीं अगर समझ में आता है तो एक स्टेप चलो लिख ही देता हूँ, ten raise to the power minus four. तो ऐसा आ जाएगा one into ten raise to the power minus five K G metre square ऐसा। तो आप इसको जब करेंगे तो यही मिलेगा ना। तो I one इस तरह से मिला। ऐसे ही अगर हम आई टू के लिए देखेंगे तो क्या मिलेगा, थोड़ा कलर चेंज कर लीजिए। आई टू के लिए अगर देखेंगे तो क्या मिलेगा बच्चों, यहाँ से 48 और यहाँ से इसका डिस्टेंस कितना हो जाएगा 2 सेंटीमीटर और यहाँ से इसका डिस्टेंस 2 सेंटीमीटर। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि 48 ग्राम इंटू 2 सेंटीमीटर का स्क्वायर प्लस 52 ग्राम 2 सेंटीमीटर का स्क्वायर ऐसा। तो 2 सेंटीमीटर इसका स्क्वायर कॉमन लेते हैं तो 48 प्लस 52 कितना हो जाएगा 100।
ग्राम, और यहाँ से टू सेंटीमीटर का स्क्वायर, तो टू स्क्वायर कर लीजिए, ten raise to the power minus four, तो यहाँ से आ जाएगा two square into ten raise to the power minus five K G metre square. तो आप एक चीज़ कॉमन देखा, अगर फर्स्ट वाले के लिए इसको मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई वन जो बनाए थे तो one square into ten raise to power minus five K G metre square. Second pair जो फोर्टी एट और फिफ्टी टू के लिए होगा तो two square into ten raise power minus five. ऐसे ही अगर थर्ड पेयर बनाएंगे तो क्या आएगा, समझ ही गए होंगे क्या बोलना चाह रहे हैं, थ्री स्क्वायर। सिमिलरली आप यहां से बोल सकते हैं कि I three के लिए three square into ten raise to the power minus five K G metre square. तो आप ऐसा ऐसा करते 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 आप आई फोर्टी नाइन तक जाएंगे, मतलब उसमें क्या होगा कि एक वन वाला मिलेगा और दूसरा नाइन्टी नाइन वाला मिलेगा। वो मैं आपको दिखा देता हूँ। वन ग्राम इंटू, तो डिस्टेंस कितना हो जाएगा बच्चों आपका, आ, वन से, तो फोर्टी नाइन का स्क्वायर हो जाएगा प्लस और नाइन्टी नाइन इंटू फोर्टी नाइन का स्क्वायर होगा। बाकी का वो सिस्टम जो बना हुआ है कि, अ, ten raise to the power minus five, वो आपको मिल जाएगा। एक ग्राम है तो यहाँ से ऑब्वियस सी बात है कि वन ग्राम है तो कुछ जीरो पॉइंट में हो जाएगा, और वहाँ से फोर्टी नाइन, नाइन्टी नाइन वाला है तो वो भी वही करेगा। तो यहाँ से आपको दिखाई पड़ेगा कि सेम फोर्टी नाइन का स्क्वायर प्लस, अ, सॉरी इंटू हंड्रेड और into ten raise to the power minus वहाँ पर जितना आना है ten raise to the power minus five K G आ जाएगा। तो ये आपका ग्राम ग्राम में है तो इससे कंफ्यूज मत होइएगा, ten raise to the power minus three आप उसको समझ लीजिएगा, और वहाँ से minus seven, uh, sorry minus four, तो माइनस थ्री माइनस सेवन कितना हो जाएगा आपका माइनस सेवन, और वो हंड्रेड जो इन दोनों का सम होगा तो न्यूट्रलाइज करके इतना ही आएगा। ठीक, अब आई फिफ्टी के लिए जब जाएंगे एक लास्ट में, तो यहाँ पर तो जीरो वाले मार्क पे तो कुछ है नहीं तो जीरो हो जाएगा, और जो हंड्रेड वाले मार्क पे है वहां पर कितना है हंड्रेड ग्राम, और इनटू डिस्टेंस कितना हो जाएगा वहां से फिफ्टी सेंटीमीटर, तो फिफ्टी का square into ten raise to the power minus four ऐसा। तो हंड्रेड ग्राम है तो पॉइंट वन देगा, तो फाइनली ये कितना मिला यहाँ से fifty square into ten raise to the power minus five K G. तो ये आपको समझ में आ रहा है कि इस सब में ten raise to the power minus five unit wise तो सब जगह सेम ही है, बाकी one square two square three square dot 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 fifty square मिलेगा। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम कैसे जानते हैं, इज स्केलर क्वांटिटी है, moment of inertia and scalar quantity है, तो सबका हम सम अप कर दें। तो जब हम सबका सम करेंगे यहाँ से I equal to I one plus I two plus I three dot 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 I fifty, तो यहाँ पर आपको क्या नजर आएगा, one square plus two square plus three square dot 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 fifty square into ten raise to the power minus five. अब इसका अगर हम सम देखेंगे तो कितना हो जाएगा, n into n plus one into two n plus one by six.
अगर आप सम जानते होंगे उसके लिए N natural N square natural number का, तो ऐसा होता है। तो एन का वैल्यू यहाँ पर कितना है, 50। तो अगर 50 अगर पुट करेंगे तो 50 into fifty one into one zero one upon two into ten raise to the power minus five ऐसा होगा। तो बाकी का आप काम करेंगे तो कुछ उसका सब कैलकुलेट वगैरह करने पे 0.43 केजी मीटर आ जाता है। तो मैंने तो कैलकुलेशन किया हुआ है तो इसलिए मुझे पता है। आपके लिए एडवाइस है कि आप यहाँ पर मल्टीप्लाई करिए, सबको देखिए, you will also get that. मतलब कुछ आएगा बच्चों 4.29 या समथिंग कुछ इस तरह से, तो उसको लास्ट वाले डिजिट को राउंड ऑफ किया गया है तो 0.43 केजी मीटर स्क्वायर होगा। तो ये बात समझ में आपको आया होगा। <clears throat> अगर आया है तो इसको आप लिख सकते हैं यहाँ से। इंपॉर्टेंट ये था आपको डिस्कवर करना ये चीज़। मैं यहाँ पे अभी जीरो मार्क लगा ही लेता हूँ कि आपको समझ में आएगा। ठीक है, इसको, इसको भी लिख ही लीजिए। I three का ऐसा था और फिर उसके बाद यहाँ से इसका ऐसा मिलेगा। ठीक है, तो मैं समझता हूँ कि पॉज करके आप लोग लिख सकते हैं और लिख लिए होंगे। आ जाइए नेक्स्ट question में चलते हैं। कह रहा है कि find the moment of inertia of pair of sphere each having a mass m and radius r kept on the contact about the tangent passing through the point of contact. तो उसमें क्या कह रहा है कि दो स्फीयर है, अच्छा, चलिए बना गया है तो बना ही लेते हैं। <laughs> ये <clears throat> थोड़ा चैलेंजिंग काम हो जाता है कि अगर लाइन है तो वहाँ पर ड्रॉ करना है तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ऐसा अगर करना है तो मुश्किल काम थोड़ा है। तो कोई बात नहीं, हमें ऐसे भी आता है ड्रॉ करने, ऐसा कर लेते हैं, लेकिन वो थोड़ा सही नहीं बनता है। ठीक है, इस तरह का दो स्फीयर मान लीजिए आ, है और each having a mass m and radius r is kept contact about a tangent having the through the point of contact. तो हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है इसके लिए और इसके लिए। तो यहाँ पर अगर हमें देखें कि अगर सॉलिड स्फीयर है तो डायमीटर के अबाउट तो हमें पता है, आपको ही पता, मतलब कि मान लीजिए कि इसको कुछ ए और बी कह देते हैं, इसके चाहिए।
फर्स्ट स्टेप स्फीयर के लिए I A B equal to, तो इसमें आपको सिखाया गया था कि पैरेलल एक्सिस थ्योरम अगर लगाएंगे तो आई सेंटर ऑफ मास जिसके अबाउट पता है और यहाँ से डिस्टेंस कितना है आर, तो उसका एम इंटू आर स्क्वायर जहां पर उसके लिए चाहिए। तो आई सेंटर ऑफ मास अगर देखिए तो स्फीयर का कितना होता था सॉलिड स्फीयर के लिए, सॉलिड स्फीयर बोला है नहीं बोला है तब तक हम, जब तक वो हॉलो नहीं बोलेगा तब तक हम समझेंगे नहीं। तो question में वो मेंशन रहेगा तो उसकी चिंता मत करिएगा कि अगर जब हॉलो उसको बताना होगा तो बताएगा कि थीन है या हॉलो है। अभी वो कुछ नहीं बोल रहा है तो इसका मतलब सॉलिड ही है। तो इसका मतलब ये कितना हो जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया स्फीयर का होता था, याद है, two by five M R square, small R ले लेते हैं, एम आर स्क्वायर और यहाँ से एम आर स्क्वायर। तो इसको जब आप करेंगे two by five plus M तो कितना हो जाएगा seven by five M R square ऐसा। तो एक की तरफ से तो ऐसा होगा, तो बाकी दूसरे तरफ से भी ऐसा ही होगा, वो एग्जैक्ट कार्बन कॉपी है ना। तो required moment of inertia of A B is two times of जो वहां पर कैलकुलेशन लिखा हुआ है two by five M R square plus M R square. तो इस टू का मतलब समझ में आया कि इसमें टेंजेंट में एक के लिए आया था तो दूसरे वाले के लिए भी होगा, तो एज it is पूरा होगा। तो चार टर्म लिखो, नहीं तो ऐसे कर दीजिए, तो ऐसा ही मिलेगा। तो आप वहां से देखेंगे तो seven by five into two, two into इसको भी सॉल्व करके आप कर सकते हैं, तो fourteen by five M R square होगा क्या, fourteen by five M R square, moment of inertia ऐसा होगा। तो ये बात आपको समझ में आया होगा, तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए अब आ जाते हैं नेक्स्ट question में। कह रहा है कि find the radius of gyration of circular ring of radius R about the line perpendicular to the plane of the ring and passing through the one of its particle. ठीक है, तो रिंग है तो रिंग के वन ऑफ द पार्टिकल से पास अगर हो रहा है तो इसको तो आप ऐसा वाला आप देख सकते हैं, इसका इसमें विजुलाइज करने के लिए आसान होगा। ऐसा रिंग है और रिंग का यहाँ से पास हो रहा है, किसी भी पार्टिकल से मान लेते हैं तो यहाँ से, क्योंकि सब करिए तो पेरीफेरी पर है और इक्विडिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर होगा, तो इसके लिए चाहिए। मतलब कि आपको जैसा बताया था कि फाइंड, अ, जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता था कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया रिंग का moment of inertia about tangent and tangent is perpendicular to the plane, इस तरह के लिए तो आपको उस समय बताया होगा। तो यहाँ से आई का अगर पैरेलल एक्सिस थ्योरम भी लगाएंगे तो क्या होगा, I centre of mass plus M into R square. तो रिंग का मास कितना है, एम आर स्क्वायर और प्लस वहां से एम आर स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा ये टू एम आर स्क्वायर ऐसा। अभी वो पूछा है रेडियस ऑफ गायरेशन, तो radius of gyration is equal to M into K square करते हैं, एम से एम कैंसिल हो गया तो के का वैल्यू कितना आ जाएगा अंडर रूट टू आर। तो रेडियस ऑफ गायरेशन के लिए बच्चों आपको पता होगा, रेडियस ऑफ गायरेशन हमें क्या एक आइडिया देता है कि उसका आ, कितना मास डिस्ट्रीब्यूशन क्या है। कहीं भी कोई ऑब्जेक्ट अगर है तो उसका mass distribution axis of rotation के अबाउट उसका मास डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, तो हम उसको ऐसा लिखकर बताते हैं। तो K equal to under root two R होगा। तो ये बात आपको समझ में आया होगा, तो समझ में आया तो इसको चाहें तो लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट question देखिए, कह रहा है कि radius of gyration of uniform disc about a line perpendicular to the disc equal to its radius. Radius of gyration of uniform disc है, तो डिस्क के लिए आपको पता होता था इस तरह का टू डी फिगर होता है, कुछ इस तरह से ऐसा, तो ऐसा है। और रेडियस ऑफ गायरेशन इसमें के का वैल्यू आर दे रखा है, तो करा find the distance of the line from the centre, कहां पर होगा तो ये नहीं पता है, तो मान लेते हैं कि एक्स डिस्टेंस यहां से होगा ऐसा। तो अगर इसका अगर फिर से पैरेलल एक्सिस थ्योरम अगर लगाएं तो यहाँ से कितना हो जाएगा, आई इक्वल टू डिस्क का कितना होता था M R square by two, ऐसा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, मतलब आई जिसका हमें चाहिए रेड लाइन को अब ए ए डैश कह लीजिए, तो आई ए ए डैश के अबाउट अगर चाहिए तो क्या होता था, I centre of mass plus यहाँ से डिस्टेंस कितना है एक्स, तो यहाँ से plus M into X square, तो यहाँ से I equal to M R square by two और ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा एम इंटू एक्स स्क्वायर ऐसा। तो यहाँ से तो ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो आर्बिट्री पॉइंट कहीं भी होगा उससे तो एम इंटू एक्स स्क्वायर हो गया। अब इसका रिजल्टेंट का रेडियस ऑफ गायरेशन कितना दे रखा है आर, यही दे रखा है ना question में कि radius of gyration is equal to R, question में पढ़िए तो के का वैल्यू मिला होगा, तो यहां से कह रहा है कि m into K square equal to M R square by two plus m x square. तो डिस्टेंस पूछा है तो के का वैल्यू आर रखेंगे तो कितना हो जाएगा, m r square equal to m r square by two equal to m x square. M M M cancel हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू कितना आ जाएगा, r square by two, r square minus r square by two. तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ से, आर बाई रूट टू। तो रेडी मतलब कि उससे हम कह सकते हैं कि आर बाई रूट टू के डिस्टेंस पर होगा तब उसका रेडियस ऑफ गायरेशन आर आएगा। ठीक है, तो ये इसका था question का आंसर। तो आपको समझ में आया होगा एक्सप्लेनेशन इसका कि रेडियस ऑफ गायरेशन का यूज कराकर हम उसका फाइंड आउट कर सकते हैं। तो एक तरह से आपको रेडियस ऑफ गायरेशन का एक्चुअल मीनिंग भी समझ में आ रहा होगा। एक्चुअल मीनिंग तो वही है कि उसका ये एप्लीकेशन है उसका। एक्चुअल मीनिंग तो वही है कि किसी बॉडी के अबाउट अगर कोई एक्सिस के अबाउट कोई अगर रोटेटिंग ऑब्जेक्ट अगर रोटेट कर रहा है तो उसका मास का डिस्ट्रीब्यूशन क्या होगा, रेडियस ऑफ गायरेशन हमें ये आइडिया देता है। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट question में। Find the moment of inertia of the uniform square plate of mass m edge about the one of its diagonal. अच्छा, तो इसमें क्या कर रहा है कि एक आपको स्क्वायर बनाना है इस तरह का, और अपने डायगोनल के अबाउट ऐसा घूम रहा है। ये स्क्वायर का ही शेप मानिएगा, स्क्वायर तो अभी आ, नहीं है, लेकिन मैंने इसको थ्री डायमेंशनली विजुलाइज करने के लिए ऐसा आप ऊपर से देखिए तो आपको विजुलाइज होगा। और एक और ले लेते हैं इसमें एरोस ऐसा, और ये ऐसा रोटेट कर रहा है ओमेगा से, डायगोनल के अबाउट ऐसे रोटेट कर रहा होगा। तो हमसे पूछा गया कि बताइए क्या होगा इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो हम इसमें ऐसा कह सकते हैं क्या कि अगर ऐसा होगा तो इसी को मान लेते हैं एक्स एक्सिस इसमें, और एक ऐसा कर लेते हैं दूसरा, इसको मान लेते हैं वाई एक्सिस ऐसा। आप अगर इसमें देखेंगे ऊपर से अगर विजुलाइज हो रहा होगा आपको तो इसमें आपको एक्स एक्सिस ऐसा और वाई एक्सिस ऐसा। इसमें अगर यूनिफॉर्म स्क्वायर प्लेट की बात करें तो हमें एक तरह का ये लैमिना ही है, तो लेमिना के लिए मतलब ये रॉड का मल्टीपल ऑफ रॉड अगर रखते हैं तो उसके लिए आता है। तो हमें इसके अबाउट पता है इसका सेंटर ऑफ मास, वो कैसे? तो किसी भी लेमिना के लिए आपको पहले से बता रखा है कि अगर सपोज उसमें ए और बी ऐसा है और इसका सेंट मतलब कि इस तरह से अगर हो कुछ कि इसके ठीक परपेंडिकुलर अगर हो तो उसमें साइड है, तो बेसिकली ये, अ, जो रॉड है उसी का मल्टीपल है। तो एक रॉड के मिड पॉइंट से अगर आप देखते थे तो क्या होता था, M A, M L square by twelve. तो इसमें अगर दो उस तरह का कॉम्बिनेशन है, अगर परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम इसमें अगर ऐसा लगा लें तो इसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता था M A square plus B square by twelve. अगर जिनको मोमेंट ऑफ इनर्शिया नहीं समझ में आ रहा तो पीछे के लेक्चर में जाकर देखिए जहां पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको समझाया गया है, तो वहां पर ये सब बातें बहुत ही डिटेल में समझाया गया है। तो वहां से इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकल कर आएगा तो M into A square B square by twelve. Since A square है तो ए और बी का वैल्यू आपस में इक्वल है और उसका, अ, जो एज है वो ए दे रखा है, एच ए दे रखा है। तो यहाँ से अगर A square plus A square करेंगे तो कितना आ जाएगा ए, टू ए स्क्वायर। तो moment of inertia of centre of mass के अबाउट जो आपको मिलेगा M A square by six या जेड एक्सिस कह लीजिए, उसके अबाउट मिला सिक्स। तो ये तो हो गया। अब हम इसमें यहाँ पर परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम लगा सकते हैं क्या, क्योंकि हमें इसके अबाउट पता है और एक्स और मतलब जेड एक्सिस कह लीजिए इसको, तो जेड एक्सिस के अबाउट चाहिए। तो, अ, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम क्या बोलता था, I Z equal to I X plus I Y, यही ना। तो I Z के अबाउट तो हमें पता है M A square by M A square by six, और आई एक्स और आई वाई दोनों डायगोनल होंगे तो डायगोनल तो सेम होते हैं स्क्वायर के, तो इसीलिए moment of inertia of I X और आई वाई दोनों इक्वल होगा क्योंकि डायमीटर दोनों इक्वल होते हैं। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि आई एक्स और आई वाई इक्वल होंगे, और से कुछ भी ले लीजिए तो टू आई एक्स यहाँ से कह लीजिए। तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे I X equal to M A square by six और टू, तो ट्वेल्व वापस आ जाएगा। तो डायगोनल के अबाउट हमारे मिल गया moment of inertia M A square by twelve, ये चीज़। तो ये बात आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अब आ जाइए नेक्स्ट question में चलते हैं। इसमें कह रहा है कि the surface density of a circular disc of radius A depends on the distance from the centre. इसका डेंसिटी गिवन है rho into R is equal to A plus B R, ऐसा। Find the moment, moment of inertia of the line perpendicular to the plane of the disc through its center. तो ठीक बात है, यहाँ पर इसका एक डिस्क के लिए एक देख लेते हैं। इस तरह का डिस्क है बच्चों, ऐसा।
और यहाँ से इस तरह का ऐसा होगा, इसके अबाउट चाहिए। लेकिन इस पर पहले जो हमने डिस्क का निकाला था उसका रेडियस आर होता था, उसका मास एम रहता था, तो M R square by two हो जाता था। लेकिन इस बार यहाँ पर ऐसा क्या दे रखा है कि उसका मास उसमें, अ, एम ना देकर वो वेरिएबल मास कर दिया है। तो यहाँ पर rho equal to A plus B R, उसका मास डेंसिटी गिवन है। तो आपको याद होगा कि जब हमने बनाया था उसको कुछ इस तरह का एक ऐसा ले लिया था कि सेंटर से उसमें एक्स डिस्टेंस या इस केस में अगर आर डिस्टेंस ऐसा ले लेते हैं ऐसा, तो छोटा सा ये पार्ट जो था ये डी आर ऐसा होगा, ऐसा डी आर। तो mass of that D R part भी डी एम ऐसा। तो उसमें क्या होगा कि डी एम, अ, ऐसा ही अभी टू डी फिगर है, तो अगर उसको अगर देखेंगे जो अभी मैंने ग्रीन कलर का जो मार्क कर रखा है, तो उसमें आपको ये नजर आएगा कि एक तरह का वो रिंग बन रहा होगा। तो उस रिंग का, अ, एरिया क्या होगा, तो उस रिंग को जब आप कट करके कुछ ऐसे दिखेंगे तो ऐसा ही दिखाई पड़ेगा इस तरह का। तो ये वाला जो पार्ट है आपका डी आर है, ये छोटा सा पार्ट, इसका थिकनेस डी आर होगा, और ये वाला पार्ट सिंस उसका रेडियस आर है तो ये टोटल कितना होगा यहाँ से यहाँ तक टू पाई आर। तो इसका जब आप एरिया निकालेंगे तो two pi R into D R ऐसा। तो वही चीज़ यहाँ पर कर लिया जाए, ये एरिया इतना है तो उसमें मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा मिल जाएगा। तो क्या मिला यहाँ से A plus B R into two pi R into D R ऐसा। तो ये तो डी एम पार्ट का मास आ गया। और मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऐसे के लिए क्या डिफाइन होता है, डी आई या आई हटा दो, मतलब डी के जैसे डी के पोर्शन में I equal to integral form में आपका D M into R square ऐसा डिफाइन होता था, यही होता था। तो इसमें अगर डी एम के जगह पर अगर इसको अगर रखा जाए ऐसा तो कितना जाएगा, ये अगले पेज पे लिख लेता हूँ, A plus B R into two pi R D R, ये डी एम के जगह पे इतना आ गया और उसमें इंटू आर स्क्वायर, यही था ना, ये जो चीज़ है ये डी एम है और यहाँ से आर स्क्वायर है, तो इसको टू पाई को तो आप बाहर कर दीजिए। अच्छा, इसमें फिर क्या होगा कि जो रेडियस है इसका मेंशन है क्या कि इसमें कि find its moment of inertia, find its moments of inertia about line perpendicular to plane of the disc through its centre, और उसका रेडियस बच्चों ए गिवन है यहाँ पे ऐसा कि radius A depends on the distance from the A. तो यानी कि आपको जो जीरो से मतलब आर का वैल्यू क्या होगा यहाँ से R equal to zero to इसके एंड पॉइंट तक आर इक्वल टू ए तक, यहाँ से यहाँ तक आपको आर का वैल्यू चाहिए। और जो अभी डिफरेंशियल एलिमेंट आया है वो किस पर है, आर पर ही डिपेंड कर रहा है। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं जीरो टू ए में जाना है, तो इसमें टू पाई को बाहर ले लीजिए और जीरो टू ए ऐसा कर लेते हैं। तो बाकी क्या मिलेगा, A plus B R into R square into R, तो आर क्यूब हो जाएगा डी आर। तो two pi zero to A, इसको आप देखेंगे तो A R cube plus B R four into D R. तो इसको अगर करेंगे तो two pi A R four by four plus B R five by five, और इसका अपर लिमिट लोअर लिमिट लगा देंगे जीरो टू ए। तो आर के जगह पर ए वैल्यू पुट करेंगे तो, तो A raise to the power four और A raise to the power five, R के जगह पर जीरो करेंगे तो, तो जीरो पूरा हो ही जाएगा। तो यहाँ से इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का जो वैल्यू होगा I is equal to two pi A A raise to the power five sorry four by four plus B A raise to the power five by five, ऐसा मिलेगा। ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा इसका। तो ये बात समझ में आया कि अगर कोई वेरिएबल है तो ऐसा हमने question देखा था, तो उसी का एक आगे एक्सटेंशन है, बहुत बच्चे ने कर भी लिया होगा। करने के बाद <clears throat> तो वो लोग अपना यहाँ से देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। जिनको नहीं आया होगा, डिफिकल्टी है, तो आप यहाँ से अभी देख लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर इसका एक बार पीछे कर देता हूँ कि आप इसका ये लिख लीजिए। दूसरा आप यहाँ से लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट question में आइए। कह रहा है particle of mass m is projected with speed u at angle theta with the horizontal, find a torque of the weight of the particle about the point of the projection when the particle is at the highest point. तो देखिए इसमें प्रोजेक्टाइल की कहानी कहा है, तो ऐसा आप कह सकते हैं इस तरह का कुछ होगा कि it is, uh, projected at certain angle theta. तो ड्यूरिंग द प्रोजेक्टाइल हम लोग क्या जानते हैं कि एम जी तो हमेशा डाउनवर्ड लगता होगा, यही होता है ना, एम जी डाउनवर्ड लगता है किसी भी पॉइंट से अगर आप देखेंगे तो। तो जब वो प्रोजेक्ट कर रहा है तो उसमें हमें क्या पूछ रहा है कि टॉर्क का वैल्यू बताइए। तो टॉर्क के लिए हमें क्या चाहिए होता है, R perpendicular distance into F, और दूसरी भाषा में आर क्रॉस एफ, यही डिफाइन होता है टॉर्क कि वहाँ से जो जिस पॉइंट से है तो वहाँ से आर का डिस्टेंस, परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखते हैं। तो अभी <clears throat> वो पॉइंट यहाँ पर जहाँ से प्रोजेक्ट किया गया वहाँ से पूछा है। अब यहाँ से तो ये डिस्टेंस लेंगे नहीं, तो आपको पता था, पता होता है कि अगर जहाँ पर फोर्स लगता है तो उसी को आगे की तरफ खींच लेते हैं और वहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस कुछ ही आएगा, ये वाला, तो वो भी एकदम उसका मिड पॉइंट होगा। तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आपको पता होता है, इस आर रेंज होता है, और वो क्या होता है, R equal to U square sine two theta by g. ये तो आप जानते होंगे, रेंज का फॉर्मूला होता था कि अगर you velocity से किसी पार्टिकल को एट एंगल थीटा पर फेंका गया है तो उसका maximum range U square by g होता है, क्योंकि साइन टू थीटा होता है वहां पर और थीटा का वैल्यू 45 डिग्री होता है। In general U square sine two theta by g होता है। तो आर बाई टू, अगर पर्टिकुलर टॉर्क की अगर बात करें तो कितना हो जाएगा, R by two into M G, यही होगा। तो आर बाई टू के जगह पे U square sine two theta over two, मतलब जी ऐसा हो जाएगा, और इंटू एम जी। तो एम जी से जी से तो जी कैंसिल हो जाएंगे, और वहां से M U square by two और साइन टू थीटा, तो साइन टू थीटा को जब आप ओपन करेंगे तो two sine theta into cos theta, तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से कितना हो जाएगा M U square sine theta into cos theta. तो ये आपका टॉर्क का कुछ वैल्यू मिल जाएगा, M U square by M U square sine theta into cos theta, ये हमारा टॉर्क होगा। तो अभी टॉर्क में भी डायरेक्शन होता है, तो अभी उसका देखिए कि एम जी नीचे की तरफ है तो ये अंदर की तरफ टॉर्क होगा। इसका डायरेक्शन ऑफ रोटेशन अगर देखेंगे तो कैसा है, क्लॉकवाइज, तो क्लॉकवाइज जब होता है तो इनटू द होगा, तो मतलब और परपेंडिकुलर टू द प्लेन होगा। तो आंसर में वहां पर देखेंगे तो लिखा होगा M U square sine theta cos theta perpendicular to the plane. Perpendicular to plane का मतलब इनटू द प्लेन। तो एम जिस तरह से अगर लग रहा होगा तो ऐसा होगा, तो इसको चाहें तो आप लोग लिख सकते हैं। ठीक है, अब आ जाइए नेक्स्ट question में चलते हैं। करें कि simple pendulum of the length L is the pulled aside make so an angle theta with the vertical, find the magnitude of torque of the weight W of the bob about the point of suspension when the torque is, when is the torque zero. तो अभी क्या है कि एक पेंडुलम ऐसा ऐसा है, और यहाँ से कुछ इस तरह का एंगल ये थीटा ऐसा हो रहा है, तो एम जी इसका या डब्लू वेट तो ऐसा होगा, यही होगा ना। तो अभी हमें जो आ, पूछा गया है कि find the magnitude of torque of the weight W about the bob about the point of suspension, इसके अबाउट चाहिए। तो या तो इस पे जो <coughs> अगर आप देखेंगे इस तरह से ऐसा रहता है तो ये वाला थीटा होता है तो ये भी थीटा हो जाता है। तो इसके अलोंग में अगर देखेंगे तो एम जी कॉस थीटा होगा, जो कि उसी लाइन पर है तो कोई टॉर्क प्रोड्यूस नहीं करेगा। ऐसा हमने टॉर्क के बारे में बताया था ना कि अगर किसी लाइन के अलोंग अगर कुछ होता है, मतलब कि जहां पर जिस पॉइंट के अबाउट लेना है और फोर्स आप उसी पे लगा रहे हैं, मतलब कि अगर फोर्स को करें और उस एक्सिस ऑफ रोटेशन को कट कर दें, जैसे यहाँ पर एक फोर्स है, आप इधर सोचिए कि फोर्स लगाऊं तो घूम जाए, ऐसा नहीं होगा। क्यों क्यों नहीं होगा? क्योंकि थीटा का वैल्यू उसी के साथ में, उस लाइन ऑफ एक्शन के साथ में है। परपेंडिकुलर डिस्टेंस का जो उसमें देखेंगे तो जीरो डिग्री होगा, जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमें लेना होता है तो जीरो डिग्री है, तो उससे उसमें एम जी कॉस थीटा के चलते कोई टॉर्क प्रोड्यूस नहीं होगा। ये हमने देखा है। आप चाहें तो आप अपने टेबल जो आपका जो डोर है उसमें आप देख सकते हैं। आप जब भी देखते हैं कि आप फोर्स, आप दरवाजा कैसे खोलते हैं, कुछ ऐसे देते होंगे ना, लेकिन जब आप सोचिए कि मैं उधर जो उसका जो विड्थ है उसके अलोंग आप फोर्स लगाइए तो कभी नहीं खुलेगा। हाँ, दरवाजा टूट सकता है लेकिन खुलेगा नहीं, और जो थोड़ा बहुत खुल भी जाता होगा तो आपके थोड़ा बहुत एक्शन मतलब एंगल कुछ लग जाता होगा उसकी वजह से। तो इसमें इस केस में अभी पूछा है कि इस पॉइंट ओ के अबाउट चाहिए, तो यहाँ पर एम जी कॉस थीटा है, तो हमने फोर्स को ही ब्रेक कर दिया एम जी साइन थीटा। तो ये वाला फोर्स ठीक इसके राइट परपेंडिकुलर है यहाँ से, तो जो टॉर्क प्रोड्यूस करेगा तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना हो जाएगा वहां से, जितना भी उसका लेंथ है एल, और इसको आप देखेंगे कि M G sine theta into L, तो M G L sine theta आपका टॉर्क यहाँ से मिल जाएगा उस पॉइंट ओ के अबाउट। डायरेक्शन की जहां तक बात है तो अंदर की तरफ क्लॉकवाइज आ रहा है। एक बात तो ये हुआ। दूसरा हम ऐसा भी कर सकते थे कि एम है इधर से, तो हम क्यों ना परपेंडिकुलर डिस्टेंस यही ले लें, ये भी तो हो सकता था। अगर डब्ल्यू ए नीचे की तरफ लग रहा है, दूसरे फिगर में आप देख सकते हैं ये ऐसा है और डब्ल्यू नीचे है, तो यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस मतलब ये एंगल थीटा है, तो यहाँ से एल कॉस थीटा हो जाएगा। तो जो टॉर्क का वैल्यू है तो W L into cos theta वो सेम ही होगा डब्ल्यू के जगह पे जो उसका वेट गिवन है। तो यहाँ पर भी आप एम जी के जगह पे डब्ल्यू रख सकते हैं, तो डब्ल्यू एल साइन थीटा। तो अच्छा वहाँ कॉस थीटा लिख दिया क्या, थीटा इक्वल टू सामने, ये ऐसा नहीं होगा बच्चों।
कॉस थीटा होगा, कॉस थीटा नहीं होगा, एल साइन थीटा होगा, सामने से है ना परपेंडिकुलर होगा, तो W into L sine theta. तो आप या तो फोर्स को ब्रेक करके देख लीजिए और दो फोर्स के कंपोनेंट आएंगे तो एम जी कॉस थीटा के चलते नहीं मिलेगा, नहीं तो आप लेंथ को ही परपेंडिकुलर देख लीजिए, जो डब्ल्यू लग रहा है तो एक शॉट में आपको निकल कर आ जाएगा। तो ये बात आपको समझ में आया होगा। तो आपने इसमें यही डिस्कवर किया कि जो उसमें टॉर्क, अ, लग भी रहा था तो जो उसके लाइन के लॉन्ग होगा तो उसके चलते कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है, तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। अब देखिए इसके बाद नेक्स्ट question में आते हैं। इसके नेक्स्ट question में आते हैं कि when force 6 newton is the exerted at the 30 newton to the wrench to the distance of 8 centimeter from the nut, it is just able to the loosen to the nut. So when F is the, uh, would be the sufficient to loosen it, uh, if John is shown in it perpendicular to the wrench at the 16 centimeter from nut. तो फिगर बच्चों कुछ ऐसा है, फिगर यहाँ पर गिवन नहीं है तो मैं आपके लिए फिगर बना देता हूँ। यहाँ पर कुछ नट का कहानी चल रहा है और यहाँ पर कुछ वो 6 न्यूटन का फोर्स लगा है 30 डिग्री पर, जो कि वहाँ से 8 सेंटीमीटर पे, और पूछा जा रहा है कि जो फोर्स है परपेंडिकुलरली वहाँ से वो 8 सेंटीमीटर है ऐसा। तो अभी कह रहा है कि कितना what the force would be the sufficient to the loosen it the that wrench, मतलब कि इस नट को कितना से कर दे। तो ये 6 न्यूटन का है। तो इसका जब आप ये वाला कंपोनेंट देखेंगे कि फिर से यहाँ पर इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक ऐसा एक ऐसा, तो ये 30 जो अलोंग द आ रहा होगा, जो 6 कॉस 30 आ रहा, तो कोई टॉर्क प्रोड्यूस नहीं करेगा, फिर से उसी लाइन में है। और दूसरा वाला 6 साइन 30 ये टॉर्क प्रोड्यूस कर रहा होगा। तो उसको अगर खोलना है तो दोनों के मस्ट बी द मैग्नीट्यूड को आमने सामने रखना पड़ेगा। एक एफ ऊपर की तरफ लग रहा है तो इसका टॉर्क इस तरफ से, मतलब एंटी क्लॉकवाइज है तो बाहर की तरफ होगा, और ये नीचे की तरफ आ रहा है तो अंदर की तरफ होगा। तो यहाँ से जब हम टॉर्क को इक्वेट करेंगे कि मतलब दोनों के चलते टॉर्क इक्वेट होगा तभी वो खुलेगा। तो, तो 6 cos 30 into 8 centimetre equal to F into 16 centimetre, ऐसा दोनों का टॉर्क आमने सामने इक्वल कर दे। जो सॉरी फिर से कॉस ले लिया, ऐसा क्यों हो रहा भाई। 6 साइन 30 डिग्री, क्योंकि इसका वर्टिकल कंपोनेंट वही है, उसके चलते तो मिलेगा नहीं। तो सेंटीमीटर सेंटीमीटर तो अपने घर गए। 6 कॉस 30 का मतलब इज 1 by two into eight equal to F into 16। तो एफ का जो वैल्यू आएगा <coughs> वहां से, तो इसको सॉल्व करेंगे तो 8 इंटू 2 ऐसा हो जाएगा और F equal to six by four.
तो 1.5 न्यूटन ऐसा मिलेगा। तो ये बात समझ में आया आपको। नेक्स्ट देखिए कि calculate the total torque acting on the body. ये तो फिर मुझे बुक खोलना पड़ेगा, इसके लिए पूरा साफ कर दिया है। फिगर वालों लोग को बोलना पड़ेगा कि भाई इसका साथ-साथ आप फिगर भी दीजिए, नहीं तो कुछ मतलब ठीक से नहीं बनेगा। अच्छा, इसमें हार्ट शेप है, कह रहा कि the total torque about the body. देखिए भाई दिल में कितने फोर्स लग रहे हैं, एक, एक ऐसा है, तो यहाँ पर पॉइंट ओ है इसमें, और यहाँ से उसके लिए कह रहे हैं 37 डिग्री का कोई वर्टिकल से 50 न्यूटन ऐसा लग रहा है, फ्रॉम द वर्टिकल से 37 डिग्री ऐसा हो रहा है, और ये डिस्टेंस से कुछ 6 सेंटीमीटर। एक ऐसा लग रहा है 5 न्यूटन, और एक ऐसा लग रहा है 20 न्यूटन, और एक ऐसा लग रहा है 10 न्यूटन। ठीक है, तो आप देखेंगे सबका जो इन सबों के लिए जो 20 न्यूटन है और 5 न्यूटन है और 15 न्यूटन है, तो इसका देखिए ये ऐसे बाहर की तरफ लगा रहा हो एंटी क्लॉकवाइज। ये अगर देखेंगे तो ये अंदर की तरफ लग रहा होगा, और इसमें ही फोर्स देखेंगे तो बाहर की तरफ, और ये दोनों अंदर की तरफ। तो इसमें इस पॉइंट ओ के अबाउट अगर ऐसा देखेंगे तो इन तीनों के चलते तो आपको मिलेगा इसमें, अ, टॉर्क एक जैसा, और 10 न्यूटन के चलते जो आप देखेंगे तो एक जैसा मिलेगा। तो एक एक करके अभी देख लेते हैं इसका डिस्टेंस कितना है, 3 सेंटीमीटर। अच्छा, ये 5 न्यूटन तो उसी लाइन में है तो ये तो कोई टॉर्क देगा ही नहीं, ठीक उसमें ऐसा जाएगा। 20 न्यूटन है तो यहाँ से 120 डिग्री है, इसका मेंशन कर रखा है, और यहाँ से 4 सेंटीमीटर है। तो आप क्वेश्चन नंबर 20 में जाकर इसका फिगर भी देख सकते हैं बच्चे। तो 20 का जो ये 90 डिग्री है तो ये कितना हो जाएगा 30, ऐसा, सॉरी 150 डिग्री है, 20 डिग्री नहीं, तो यहाँ से हो जाएगा ये 60 डिग्री, ये 60 डिग्री है, इसको हटा देते हैं। तो 20 का जो कॉस 60 डिग्री होगा तो कितना आ जाएगा 10 न्यूटन, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस आपका 4, तो यहाँ से जो टॉर्क मिल रहा होगा 10 इंटू 4 सेंटीमीटर, तो तो 0.4 न्यूटन मीटर हो जाएगा एक। यहाँ से देखिए तो इसका टेंडेंसी कैसा है, इस पर एरो देखिए उसका, उसको घुमाने के एंटी क्लॉकवाइज बाहर की तरफ, और इसका देखिए क्लॉकवाइज घुमा रहा होगा तो अंदर की तरफ, तो इसमें टी वन है और टी टू वहाँ पर भी सेम होगा लेकिन निगेटिव में आ जाएगा ये 10, और डिस्टेंस है उसका कुछ 4 सेंटीमीटर ये भी है इंटू 4 सेंटीमीटर, तो वहाँ से भी आप देखेंगे तो 0.4 न्यूटन मीटर होगा, क्योंकि 4 सेंटीमीटर को आप जब मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ऐसा आएगा। तो ले देकर बचा आपका 15 न्यूटन वाला, उसी के चलते एक्चुअल टॉर्क मिलेगा, क्योंकि ये दोनों तो आपस में इस निगेटिव साइन के चलते ये कैंसिल हो जा रहे हैं ना, एक क्लॉकवाइज और दूसरा एंटी क्लॉकवाइज। फिर नेक्स्ट देखिए 15 न्यूटन अगर है तो 15 न्यूटन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर आप देखेंगे, 15 न्यूटन तो ऐसा लग रहा है यहाँ से, तो 6 हो जाएगा, तो सामने वाला 6, ए 37 है, 6 है, तो सामने वाला डिस्टेंस कितना हो जाएगा 6 साइन 37, तो जो टॉर्क इसके चलते मिलेगा 15 into six centimetre into sine 37 is point two, sorry sine 37 is point six, ऐसा, तो 15 6 या 90 हो जाएगा ये, और ये जीरो कहिए तो इसका खा जाएगा into ten raise to the power minus two, तो zero point five four newton metre आपका निकल कर आ जाएगा। ठीक है बच्चे, तो ये तो कहानी था आपका आज के 1 टू 20 question का। तो आज के लेक्चर में इतना ही रहने देते हैं। तो 1 टू 20 question जो लोग नए हैं तो जाकर वहाँ से एक एक करके फिर से आप देख सकते हैं, और जिनका बहुत सारे मतलब जो बच्चे पीछे से करते हुए आ रहे हैं और सॉल्व भी किए होंगे तो मोस्ट ऑफ द question 80-90% तो बन ही गया होगा, कहीं एक दो question में डाउट होगा तो होगा, तो आज यहाँ के एक्सप्लेनेशन से आप उसको समझ सकते हैं। तो आज के लेक्चर में इतना ही, जब नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे तो ठीक इसके आगे का question करेंगे। Thanks for your time.